सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 18 दिसंबर के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। देखिए पहला प्रश्न क्या है कि अभी हाल ही में टाइम मैगजीन ने किसे वर्ष 2021 के लिए एथलीट ऑफ द ईयर चुना है? तो आंसर होगा सिमोन बाइल्स को। तो चार बार के ओलंपिक पदक विजेता हैं ये जिम्नास्टिक सिमोन बाइल्स, जिनको अभी टाइम मैगजीन की 2021 की एथलीट ऑफ द ईयर चुना गया है। सिमोन बाइल्स ये जिम्नास्टिक हैं, किस देश की है? ये अमेरिकन है। बाकी लियोनेल मेसी आप जानते ही हो, फुटबॉल प्लेयर है, अभी सातवीं बार बैलन डी और पुरस्कार इन्होंने जीता था। एलेक्सी नवलनी यूरोपियन यूनियन ने सखारोव पुरस्कार से सम्मानित किया था। बाकी नाओमी ओसाका जापान की टेनिस प्लेयर हैं ये, अभी इन्होंने 2021 के लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड्स में sports women of the year का अवार्ड जीता था और वहीं पे sports man of the year का अवार्ड मिला था राफेल नडाल को। और अंजू बॉबी जॉर्ज के बारे में भी हम लोगों ने पढ़ा था, अभी वर्ल्ड, वर्ल्ड एथलेटिक्स ने वुमेन ऑफ द ईयर इनको चुना था। अंजू बॉबी जॉर्ज एथलीट है ये। और अभी 2021 का Times person of the year किसे चुना गया? एलन मस्क को। ये भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में किसे global entrepreneur of the year award से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा कुमार मंगलम बिरला को। तो आदित्य बिरला समूह के अध्यक्ष कुमार मंगलम बिरला को इंडस एंटरप्रेन्योर्स ने global entrepreneur of the year के अवार्ड से सम्मानित किया है। और अब ये अवार्ड पाने वाले ये पहले भारतीय उद्योगपति बन गए हैं कुमार मंगलम बिरला। बाकी रतन टाटा जी, असम का सर्वोच्च नागरिक राज्य पुरस्कार इनको मिला, जिसको कहते हैं Assam Vaibhav. Anita Desai Tata literature live life time achievement award इनको मिला। और वी प्रवीण राव सातवां डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार इनको मिला। तो ये भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में किस देश ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया? तो आंसर होगा भूटान ने। तो अभी भूटान ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान, जिसको क्या कहते हैं, नगदग पेल गी खोरलो, इससे सम्मानित किया है। भूटान ने कहा कि भारत के जो प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी, उन्होंने वर्षों से बिना शर्त दोस्ती निभाई है और कोरोना वायरस महामारी के दौरान बहुत मदद की है। तो भूटान के प्रति भारत के मैत्रीपूर्ण दृष्टिकोण की सराहना के रूप में ये पुरस्कार दिया गया। अच्छा, वैसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को और भी कई देशों ने अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिए हैं, जैसे कि कुछ मैं आपको बताता हूं। यूएसए ने इनको लीगन ऑफ मेरिट अवार्ड दिया था और ये पहले भारतीय प्रधानमंत्री बने थे ये अवार्ड पाने वाले। सऊदी अरब ने 2016 में order of Abdul Aziz Al Saud सम्मान दिया था। अफगानिस्तान ने 2016 में ही state order of Ghazi Amir Amanullah Khan सम्मान दिया था। फिलिस्तीन ने 2018 में grand collar of the state of Palestine award दिया था। यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम ने भी इनको सम्मान दिया था 2018 में ही, जिसको कहते हैं champions of the earth award.
मालदीव ने 2019 में order of the Nishan Izzuddin दिया था। यूनाइटेड अरब अमीरात ने भी 2019 में ऑर्डर ऑफ जायद सम्मान दिया था इनको। रशिया ने भी 2019 में order of Saint Andrew award दिया था। और Bill and Melinda Gates Foundation ने ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड दिया था इनको। और अब भूटान ने दिया अपना सर्वोच्च नागरिक सम्मान, जिसको क्या कहते हैं? नगदग पेलगी खोरलो। अब बात भूटान की है तो ये रहा मैप में भूटान, कैपिटल थिम्पू है, करेंसी है भूटानी अंगुलट्रम और प्रधानमंत्री कौन है? लोटे त्शेरिंग। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में लद्दाख का पहला एफएम रेडियो स्टेशन कहां पे लॉन्च किया गया? तो आंसर होगा लेह में। तो अभी लद्दाख का पहला एफएम स्टेशन, इसका नाम क्या है? टॉप 91.1 एफएम स्टेशन, जिसे लेह में शुरू किया गया, जो कि लेह और कारगिल को कवर करेगा। अच्छा, एफएम रेडियो स्टेशन की जब भी हम बात करते हैं तो यहाँ पे आपके माइंड में एक प्रश्न आना चाहिए कि यहाँ पे एफएम का क्या मतलब होता है। एफएम की फुल फॉर्म होती है, पूछा जा सकता है एग्जाम में, फ्रिक्वेंसी मॉड्यूलेशन। तो ये लद्दाख का पहला एफएम रेडियो स्टेशन है, इसलिए ये प्रश्न इंपॉर्टेंट होता है। कहां पे? लेह में। और इसका नाम क्या है? टॉप 91.1 एफएम स्टेशन। चलो कुछ प्रश्न मैं आपसे पूछता हूं, आप बताओ भारत का पहला एथेनॉल प्लांट की स्थापना कहां पे की जाएगी? तो आंसर होगा आपका छत्तीसगढ़ में। देश का पहला चंदन संग्रहालय कहां पे स्थापित किया गया? तो आंसर होगा कर्नाटक में। देश का पहला टायर पार्क कहां पे स्थापित किया गया? तो आंसर होगा पश्चिम बंगाल में। देश का पहला सैंड सैंड ड्यून पार्क कहां पे स्थापित किया गया? तो आंसर होगा गोवा में। और पूर्वोत्तर भारत का पहला जिंजर प्रोसेसिंग प्लांट यानी कि अदरक प्रसंस्करण प्लांट ये कहां पे स्थापित किया गया? तो आंसर होगा मेघालय में। और पूर्वोत्तर भारत का पहला गाय अस्पताल ये कहां पे खुला है? असम में, असम के डिब्रूगढ़ में। और पूर्वोत्तर भारत का पहला ग्लास ब्रिज ये कहां पे बना है? बिहार में, बिहार के नालंदा जिले के राजगीर में, पूरा बोलेंगे तो। भारत का पहला एक्वा फार्मर कॉल सेंटर कहां पे खुला है किसानों के लिए? तो आंसर होगा विजयवाड़ा में, आंध्र प्रदेश में आता है ये। देश का पहला फायर पार्क खुला है उड़ीसा में। देश का पहला पॉलिनेटर पार्क कहां पे खुला है? तो आंसर होगा उत्तराखंड में। और देश का पहला लिथियम रिफाइनरी प्लांट ये कहां पे बनेगा? तो आंसर होगा गुजरात में। और देश का पहला बुद्धिस्ट थीम पार्क ये बनाया गया मध्य प्रदेश के सांची में। भारत का पहला स्पेस पार्क बना है केरल के तिरुवनंतपुरम में। और विश्व का सबसे बड़ा मेडिटेशन सेंटर कहां पे खुला है? तो आंसर होगा हैदराबाद। और देश का पहला और दुनिया का दूसरा इन्फेंट्री म्यूजियम कहां पे बनेगा? तो आंसर होगा इंदौर में। बाकी बात तो यहाँ पे लद्दाख की है ना, तो ये रहा मैप में लद्दाख। देखो इसके पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? राधा कृष्ण माथुर है। यहाँ पे आपको दो ही जिले मिलेंगे। इसकी विंटर कैपिटल होती है कारगिल और समर कैपिटल होती है लेह। आपको याद होगा देश के पहले हिमालयन फिल्म फेस्टिवल का आयोजन कहाँ पे किया गया? लेह लद्दाख में ही। और अभी भारतीय वायुसेना ने लद्दाख में ही दुनिया का सबसे ऊंचा mobile air traffic control tower का भी निर्माण किया था। और दुनिया का सबसे बड़ा खादी से बना राष्ट्रीय ध्वज का उद्घाटन भी कहाँ पे किया गया था? लेह में ही। और सबसे ऊंचा मोबाइल थिएटर ये भी कहाँ पे स्थापित किया गया? लद्दाख में ही। और अभी लद्दाख ने ही अगस्त महीने को पानी माह के रूप में मनाया। और लद्दाख विश्वविद्यालय का नाम सिंधु नदी के नाम पे रखा जाएगा और पहली बार किसी यूनिवर्सिटी का नाम किसी नदी के नाम पे रखा जाएगा, ये भी याद रखना। अच्छा, जम्मू कश्मीर और लद्दाख हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस का नाम क्या है? है पंकज मित्तल है। और बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने पूर्वी लद्दाख के उमलिंग ला दर्रे पर दुनिया का सबसे ऊंचे स्थान पर वाहन चलने योग्य सड़क का निर्माण भी किया था। या आप यूं कह सकते हो विश्व की सबसे ऊंची सड़क आपको मिलेगी लद्दाख में, लद्दाख के उमलिंग ला दर्रे में, जिसे बनाया बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने। और बताओ लद्दाख ने किस वर्ष तक अपने को पूरी तरह से जैविक प्रदेश बनाने के लिए लक्ष्य रखा है और समझौता किया सिक्किम के साथ? तो आंसर होगा 2025 तक। सिक्किम आप जानते हो पहला ऑर्गेनिक स्टेट है। देश का पहला ग्रीन हाइड्रोजन मोबिलिटी प्रोजेक्ट भी शुरू हुआ है लद्दाख में ही। और हेमिस नेशनल पार्क ये भी आपको लद्दाख में मिलेगा, जो कि स्नो लेपर्ड के लिए फेमस है। भारत का सबसे ऊंचा और सबसे बड़ा नेशनल पार्क है ये, सबसे ऊंचाई पर भी है और सबसे बड़ा भी है। और स्नो लेपर्ड यानी कि हिम तेंदुए से आपको याद आएगा, लद्दाख का राजकीय पशु बन गया है ये। और लद्दाख का राजकीय पक्षी कौन सा बना है? काले गर्दन वाली क्रेन। अच्छा बताओ अरुणाचल प्रदेश का राजकीय तितली अभी कौन सा बना? केसर ए हिंद। और सिक्किम की राजकीय मछली बनी थी केटली। तो ये भी ध्यान रखना पॉइंट। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने लड़कियों की शादी की उम्र 18 से बढ़ाकर कितने वर्ष करने का प्रस्ताव पारित किया? तो आंसर होगा 21 वर्ष। तो अभी कैबिनेट ने कहा है कि लड़कियों की शादी की जो उम्र है उसे 18 वर्ष से बढ़ाकर 21 वर्ष किया जाएगा। और पूछा जाए कि किस समिति ने इसकी सिफारिश की, तो आंसर होगा जया जेटली समिति। पुरुषों की तो 21 वर्ष पहले से ही है, अब लड़कियों की 18 से 21 वर्ष कर दी गई। अच्छा, वोट डालने की जो उम्र है वो 21 से 18 किस संविधान संशोधन के द्वारा की गई थी? तो आंसर होगा इकसठवां संविधान संशोधन 1989। अच्छा बताओ, राज्यपाल पूछ ले, उपराष्ट्रपति पूछ ले या राष्ट्रपति, इनके लिए न्यूनतम आयु कितनी होती है? 35 वर्ष होती है। और प्रधानमंत्री बनने की जो न्यूनतम आयु मिनिमम एज है वो कितनी होती है? या आपसे प्रश्न ऐसे भी घुमा के पूछ लिया जा सकता है, लोकसभा के लिए न्यूनतम आयु कितनी होती है? तो आंसर होगा 25 वर्ष। और राज्यसभा के लिए 30 वर्ष। और किसी भी हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस होते हैं उनकी जो रिटायरमेंट एज होती है, ये प्रश्न बनता है, वो कितनी होती है? 62 ईयर। जबकि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस की रिटायरमेंट एज होती है 65 ईयर। ध्यान रखना ये। बढ़ते आगे।
अच्छा बताइए, अभी हाल ही में चार रनवे वाला देश का पहला हवाई अड्डा कौन सा होगा? तो आंसर होगा इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। तो इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट ये चार रनवे वाला देश का पहला हवाई अड्डा बन जाएगा, जिससे यहां से ज्यादा विमानों का संचालन हो सकेगा। अच्छा, इसी से रिलेटेड एक प्रश्न मैं आपसे पूछता हूं, Current Affairs का प्रश्न है, ध्यान से सुनना। इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट किस वर्ष तक शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन वाला हवाई अड्डा बनेगा? तो आंसर होगा 2030 तक। बाकी आपको याद है कोचीन जो एयरपोर्ट है उसे रोल ऑफ एक्सीलेंस अवार्ड मिला था, और हरियाणा का जो हिसार एयरपोर्ट है अभी उसका नाम बदलकर महाराजा अग्रसेन के नाम पे कर दिया गया। ये हरियाणा का पहला सिविल एयरपोर्ट होगा, ये अभी तक हमारी सेना का एयरपोर्ट था। और बताओ 2021 की Skytrax world airport award ranking आई थी, उसमें भारत का सर्वश्रेष्ठ एयरपोर्ट कौन सा रहा? तो आंसर होगा इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जो कि इस लिस्ट में 45 नंबर पे था। इस लिस्ट में टॉप पे रहा था, था कतर का हमाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट। वैसे हमारे एविएशन मिनिस्टर कौन है? ज्योतिरादित्य सिंधिया है। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं कि जो औरंगाबाद हवाई अड्डा है उसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया? संभाजी महाराज एयरपोर्ट। अयोध्या एयरपोर्ट का नाम बदलकर मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम कर दिया गया। और बताओ गोपीनाथ बारदोलई एयरपोर्ट, ये बताओ आप तो ये कहां पर है? ये मिलेगा आपको असम में, गोपीनाथ बारदोलई। आधुनिक असम का संस्थापक इनको कहा जाता है। बताओ जयप्रकाश नारायण इंटरनेशनल एयरपोर्ट का मिलेगा आपको पटना में। वीर सावरकर एयरपोर्ट का मिलेगा अंडमान निकोबार में। सुभाष चंद्र बोस एयरपोर्ट आपको मिलेगा कोलकाता में। और सुभाष चंद्र बोस जी की जयंती को एक दिन हम मनाते हैं, यह आपको कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना है कौन सा दिन मनाते हैं और कब मनाते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। बताओ डॉक्टर भीमराव अंबेडकर एयरपोर्ट का मिलेगा नागपुर में। लाल बहादुर शास्त्री एयरपोर्ट आपको मिलेगा बनारस वाराणसी। चौधरी चरण सिंह एयरपोर्ट ये लखनऊ में आपको मिलेगा। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इनके नाम पर एक स्टेडियम भी है, मतलब बन रहा है वो, हॉकी का सबसे बड़ा स्टेडियम होगा ये। तो एयरपोर्ट तो मिलेगा आपको रांची में और स्टेडियम मिलेगा उड़ीसा में, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा। और अगर पूछा जाए कि पांच अंतरराष्ट्रीय एयरपोर्ट वाला राज्य कौन सा है तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश। और हाँ, अभी इमरजेंसी एयर स्ट्रिप कहां पे शुरू हुई? राजस्थान के बाड़मेर में। इसका मतलब हो गया कि मतलब गाड़ियां तो चलेंगी सही यहाँ पे, यहाँ पे इमरजेंसी लैंडिंग भी कर सकेंगे हमारी सेना के विमान। ये प्रश्न भी किसी एग्जाम में पूछा भी गया था तो इसको भी ध्यान रखना आप। बढ़ते आगे। अच्छा फिर बताइए अभी हाल ही में सेबी के द्वारा बनाई गई अलर्ट समिति के अध्यक्ष किसे बनाया गया? तो आंसर होगा माधबी पुरी बुच को। तो अभी सेबी यानी कि security exchange board of India ने तकनीकी क्षमताओं को बढ़ाने और बाजार की विसंगतियों, विसंगतियों को इंग्लिश में बोलेंगे एनोमेलीज, यानी कि इनकंसिस्टेंसी का पता लगाने के लिए अलर्ट समिति की स्थापना की है इसने।
अलर्ट का मतलब क्या हो गया? यहाँ पे अलर्ट्स का मतलब हो गया advisory committee for leveraging regulatory and technology solution. तो ये फुल फॉर्म भी ध्यान रखना, फुल फॉर्म भी कई बार एग्जाम में आ जाती है। तो अलर्ट्स एक सात मेंबर की कमेटी होगी जिसकी अध्यक्षता करेंगे सेबी के पूर्व सदस्य माधवी पुरी बुच। सेबी जिसकी स्थापना होती है बारह अप्रैल 1992 में, मुंबई में हेडक्वार्टर है और इसके अध्यक्ष हैं अजय त्यागी। जी किशन रेड्डी की बात करोगे तो आपको याद आएगा अभी लद्दाख की भाषा, संस्कृति और भूमि के संरक्षण के लिए जी किशन रेड्डी की अध्यक्षता में ही एक समिति बनाई गई थी। बीपी कानूनगो, तो आप इसे लिंक कर पाओगे आरबीआई से, क्योंकि आरबीआई ने पेमेंट्स इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड योजना के प्रबंधन के लिए एक सलाहकार परिषद का गठन किया था बीपी कानूनगो की अध्यक्षता में। और रेल बजट और आम बजट को साथ लाने वाली समिति थी विवेक देबरॉय समिति, और इन्हें अलग करने वाली समिति थी एकवर्थ समिति। तो ये भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए हाल ही में किस फॉर्मूला वन ड्राइवर को नाइटहुड उपाधि से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा लुइस हैमिल्टन को। तो सात बार के फॉर्मूला वन चैंपियन है लुइस हैमिल्टन, जिन्हें लंदन के विंडसर कैसल में नाइटहुड की उपाधि से सम्मानित किया गया। तो मोटर स्पोर्ट्स की सेवाओं के लिए प्रिंस ऑफ वेल्स के द्वारा नाइट की उपाधि प्राप्त करने के बाद हैमिल्टन को सर की मानद उपाधि मिली है। और आपको बता दूं लुइस हैमिल्टन ये उपाधि प्राप्त करने वाले चौथे फार्मूला वन ड्राइवर हैं। उनसे पहले तीन कौन थे? जैक ब्रभम, स्टर्लिंग मॉस और जैकी स्टीवर्ट। हालांकि लुइस हैमिल्टन रेसिंग के दौरान ये सम्मान पाने वाले पहले व्यक्ति हैं। तो इस उपाधि का सिर्फ इतना सा मतलब है कि जिसे ये उपाधि मिलती है उनके नाम के आगे सर लग जाता है, जैसे कि सर लुइस हैमिल्टन। ये ब्रिटेन के हैं और किस कार कंपनी के ये ड्राइवर है? ये मर्सिडीज के ड्राइवर हैं। ध्यान रखना इनका नाम। बढ़ते आगे। चलिए बताइए 2022 में जो महिला अंडर 18 और अंडर 19 SAFF यानी कि South Asian Football Federation Championship होगी, उसकी मेजबानी कौन सा देश करेगा, कौन होस्ट करेगा इसे? तो आंसर होगा भारत। तो याद रखना सिंपल सा प्रश्न है, जो भारत है ये 2022 में होने वाली वुमेन्स अंडर 18 और अंडर 19 SAFF championship की मेजबानी करेगा। जो अंडर 18 चैंपियनशिप होगी वो 3 से लेकर 14 मार्च तक होगी और अंडर 19 ये 25 जुलाई से लेकर 3 अगस्त तक होगी। ये तो तब है देखो जब कोविड की सीवियर कंडीशन का हमें नहीं पता, क्योंकि जिस तरह से मामले बढ़ रहे हैं, अगर लॉकडाउन वगैरह लग गया तो ये डेट फिर से कैंसिल हो सकती है। और इस चैंपियनशिप में बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, श्रीलंका, भारत ये आपस में कंपटीशन करेंगे। अभी आपको याद होगा 2021 में South Asian Football Federation men's championship हुई थी, उसको जीता था इंडिया ने नेपाल को हरा करके। ये कहां पे हुई थी? मालदीव में हुई थी। बढ़ते हैं आगे।
फिर बताइए अभी हाल ही में टीवीएस मोटर ने इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाने के लिए किसके साथ समझौता किया? तो आंसर होगा बीएमडब्ल्यू मोटर रॉड। तो भारत की टीवीएस मोटर कंपनी भारत में बीएमडब्ल्यू के मोटरसाइकिल ब्रांड मोटर रॉड के साथ इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाएगी। टीवीएस मोटर कंपनी इसका स्थापना होता है 1978 में, हेडक्वार्टर मिलेगा चेन्नई में। इसके संस्थापक हैं टीवी सुंदरम और इसके वर्तमान सीईओ हैं के एन राधाकृष्णन। अच्छा चलो एक प्रश्न का जवाब दो, भारत की पहली इलेक्ट्रिक व्हीकल सिटी कौन सी है? कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताओ। अभी हम बढ़ते आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में किसने भारत के 500 गांवों के लिए डिजिटल भुगतान उत्सव की घोषणा की है? तो आंसर होगा व्हाट्सएप ने। तो व्हाट्सएप ने भारत के 500 गांवों के लिए डिजिटल भुगतान उत्सव की घोषणा की है। व्हाट्सएप का जो ये डिजिटल भुगतान उत्सव है ये एक पायलट कार्यक्रम है जो व्यक्तियों और व्यवसायों को सशक्त बनाने के लिए डिजिटल भुगतान को बढ़ावा देता है। मतलब इसका मेन उद्देश्य क्या है? ग्रामीणों को व्हाट्सएप पर भुगतान के माध्यम से डिजिटल भुगतान तक पहुंच प्रदान करना। तो डिजिटल भुगतान उत्सव इस साल 15 अक्टूबर को कर्नाटक के मांड्या जिले के क्याथानाहल्ली गांव में शुरू हुआ है। व्हाट्सएप जिसकी स्थापना होती है सन 2009 में, हेडक्वार्टर मिलेगा कैलिफोर्निया यूएसए और इसके सीईओ कौन है? Will Cathcart. चलो कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताओ अभी ट्विटर के नए सीईओ कौन बने हैं। फिर बताइए अभी हाल ही में किस Bank ने असम स्किल यूनिवर्सिटी की स्थापना के लिए 112 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी? तो आंसर होगा एशियन डेवलपमेंट Bank ने। तो एशियन डेवलपमेंट Bank ने असम स्किल यूनिवर्सिटी की स्थापना के माध्यम से कौशल शिक्षा और प्रशिक्षण को मजबूत करने के लिए 112 मिलियन डॉलर के लोन को मंजूरी दी है। एशियन डेवलपमेंट Bank जिसकी स्थापना होती है 1966 में, हेडक्वार्टर मिलेगा मनीला फिलीपींस में और इसके प्रेसिडेंट कौन है? मसात्सुको असाकावा। और इसके वाइस प्रेसिडेंट है अशोक लवासा, जिन्होंने अभी एक बुक लिखी है जिसका नाम है an ordinary life portrait of an Indian generation. तो अब बात करेंगे कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की। तो कल आपसे पूछा गया था इतिहास में पहली बार किस अंतरिक्ष यान ने सूर्य के कोरोना को छुआ, तो आंसर होगा पार्कर सोलर प्रोब। ये नासा का है। आप सभी ने प्रश्न का सही उत्तर दिया है। और गाइज अगर वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करके अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर कीजिएगा। जो भी आपका स्टडी ग्रुप हो गया ना, चाहे व्हाट्सएप फेसबुक वगैरह पे आप यूज करते हो, तो वहां पे प्लीज अपने दोस्तों के साथ में वीडियो के लिंक को शेयर जरूर कर देना। और इन सभी क्वेश्चंस का क्विज बना करके अपलोड कर दिया गया कहाँ पे, आपकी crack exam एप्लीकेशन पे, वहीं पे इसकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी, तो वहां पे इनकी प्रैक्टिस करते रहो बढ़िया से। तो ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।